कि चलिए बच्चों सब्सक्राइब करते हैं चलो स्टार्ट करते हैं हालक यह चैप्टर ऑल्मॉस्ट खतमी होने वाला है चलिए आज लेक्टर नंबर की बात करते हैं हमारा चैप्टर चल रहा है ताइम वैल्यू पनी जिसमें सार हम अब तक देख चुके हैं इसको मैंने बोल दिया एंड मतलब अगर एंड में देंगे तो कैसे निकलेगा कैलकुलेशन और परजंट वैल्यू एंड के कोशन चल रहे थे आज हमारे चीक है एंड के दो या तीन कोशन और करने इस स्टडी मिट्रील के उसके बाद हमारा यह कॉंसेप्ट भी खतम फिर हम आज करेंगे परजंट वैल्यू जो स्टार्टिंग में देते हाला कि आपके पूरे में सर्फ एक कोशन दे रखा है तो इसकी ज्यादा इंपॉर्टेंस नहीं है हाँ फॉर्मूले की इंपॉर्टेंस है फिर उसके बाद एक कॉंसेट और है पर पैच्चूटी यह मैं आपको आज ही करा हूँगा और एक कॉंसेप्ट और बस लास्ट के आपिटल बज पर्मीशन है आज तो मयंग भी गायव कई बच्चे गायव है आज चलिए जी बताएं पर्मीशन है आप लोगों की इस चलिए कंप्यूटर के सामने आपका कोशन आ चुका है चलिए मैं भी यहां पर उतारता हूं अभी नहीं आया सर यह लीजी आ गया है क्याता है एस सब्सक्राइब करता है पांच लाग तुबाइब हाउस कोई पांच लाग बताएगा मुझे क्या दे रखा है परजंट वैल्यू है या फिर यह है सब देखते हैं आगे कहते इफ ही पेस इक्वल इंस्टॉल्मेंट फोट्वेंटी यह 10% के रेट से तो कह रहा वाट विल सब्सक्राइब करते हैं मतलब सर किस्ते पूछिए यह पूछ लिया तो सर यह मुझे दे रखा परजंट वैल्यू हाला कि बच्चे पहले ही करके बैठे होंगे बढ़ फिर भी बिटा मैं तो करूंगा कि चलिए सर सबसे पहले आप अपना पॉर्मूला लिखिए ठीक है जी मैं लिखता हूं और आई मेरा है किता दस प्रतिशत चलिए जी फ्यूचर परजंट वैल्यू इस इकल टू एवन प्लस आई इसकी पावर एंड माइनस वन और आई वन प्लस आई इसकी पावर एंड चलिए मुझे भी दिखाएं पॉर्जी एक बार चलिए जी हाला कि कोई भी बच्चा कैमरा बंद नहीं करेगा आज एक ही बच्चे ने कैमरा ओन कर लिया हाला कि बच्चों ने आंसर भी दे दिए वेरी वेरी गुड चलिए कोई बात नहीं फिर भी मैं तो बिटा सॉल्व करूंगा क्योंकि बाद में अगर आप ही लोग वैक अपने देखो गे तो कैसे बात बनेगी टैन डिवाइड़ वाइंडेट तो जीरो पॉइंट वर इसकी पावर बीस माइनस वन जीरो पॉइंट वन बन प्लस जीरो पॉइंट वन इसकी पावर वीस चलिए जी एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ तस्क्यारा बारा तेरह चौदा पंदरा सोला सत्रह ठारा उननेस सर उननीस पर रुख जाएए उननीस पर आएगा आपका पहत्तर जोटर नाइन माइनस वन जीरो पॉइंट वन शीक्स वन सैवन टू सैवन पॉर नाइन ठीक है जी और इसी कर्टू में पांच लाग चलिए जी सॉल्व कीजिए सर इसको माइनस वन डिवाड़ेड़ वाई 0.1 डिवाड़ेड़ वाई 6.72749 तो सरी यह किस तरीके से आ रहा है एज इकल टू एट पॉइंट वन थ्री फाइफ पाइफ के बाद क्या है सैवन चलिए जी डिवाइड कीजिए पांच लाग पॉइंट फाइफ वन थ्री फाइफ सेवन यह थावन अजार साथ सो उनतिस पॉइंट पुछा रहा है एज इकल टू सर दिख नहीं रहा है चलिए कोई बात नहीं यह अब देख लो लगबग यह आ रहा है यहां तक तो सर आपने करी लिया होगा सर यहां तक तो आपने बोर कर दिया यह तो हम पहले ही करके बैठे थे चलिए कोई बात नहीं मैं आगे कराता हूं इस कंप्यूटर जी बच्चों को दिखाएं नेक्स कोश्चन चलिए जी कोश्चन नंबर द अगे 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 भटी टू कहता है चाहां पांच जार पेड़ करता है हर साल ठीक है सर दस साल के लिए और कहता है और आप कितना आपको दे दिया और आप दे दिया पांच हजार ब्रैकिट में बच्चे दिखाई कुझे रहे हाला कि बच्चों ने आंसर पहले दे दिया है चलिए बावू गुड़ आफ्टर नून सर मयंग पंड़जी वैरी वैरी गुराफ्ट नून जी कहां थे बटा आप सर आपी ने तो बोला था एक चालिस पे क्लास हो बेटा जल्दी रेडी हो गया तो मैं जल्दी आ गया है दस साल माइनस वन मैं अगर कोश्चन में गड़बर करूं तो मुझे भी रोक दीजेगा कई बार कैल्कुलेशन में भी गड़बर हो जाती है ठीक है जी सर चलिए जी चलो सर एक बार इसको यह भी कर ले सबसे पहले सब्सक्राइब और इसको बाद में एट डिवाइड करने के बाद एट अलग लिखाओ ठीक है जी जी सर चलिए जी वान एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो पांच हजार रैकिट में थ्री पॉइंट जीरो सैवन टू वन इसके बाद जीरो पॉइंट वन फूर और थ्री पॉइंट सैवन चीक है जी जी सर चलिए जी माइनस वन गुना पांच हजार और डिवाइड बाई जीरो पॉइंट वन फॉर फिर डि इवाइड़ भाएं जी पॉइंट सेवन जीरो सैवन टू वन इस अबिटा इस आजार देखो कितना आ रहा है चब्यायर अजार असी पॉइंट कुछ आ रहा है श्र पैसे यहां पर अच्छे ने पहले ही देदें सर आपने देखा नहीं विशाखा गोड़ भावेश प्रकर गुष्ष वैरी वैरी गुड़ चलिए जी मैं आपको आगे लेकर चलता हूं कुश्चन नंबर सर आज तो आपने बोर ही कर दिया हमें क्या करूं बच्चो अब आप ये कुश्चन करकर के बोर हो गए बस एक दिन और एक दिन और का मतलब इस चैप्टर के लिए बस एक दिन और कहता वाइब बॉट टीवी जिसकी कॉस्ट कितनी है तेरा जार पे बाइकिंग डाउन पेमे तो सर हमारी पर्जंट वैल्यू मतलब लोन कितना हो गया सब्सक्राइब कितनी फोर एंड दे दिया चार और कितनी इंस्टॉल्मेंट पोर रेट है आपका 14 परशंट कहता है बता दो कितने की इंस्टॉल्मेंट बनेगी चलिए कंप्प्टर जी दिखाए मुझे भी सब्सक्राइब के बैठें कोई बात नी मैं भी करूंगा अर्जंट वैल्यू इस इगल टू यह मुझे निकालना है वन प्लस चौदा डिवाड़ेड़ वाइंड तो जीरो पॉइंट और एन कितना है चार माइनस वन पॉइंट पॉइंट फॉर पॉइंट चलिए जी कीजिए सॉल्फ प्लस वन एक दो तीन ए शिक्स एट सर्दिक नहीं रहा आप देखते तो हो नहीं कैमरी की तरफ एट एट नाइन लो बच्चों लो नाइन हो गया एक दो एट नाइन शिक्स माइनस वन जीरो पॉइंट नाइन शिक्स हाला कि बच्चों ने मुझे पहले ही आंसर दे दिये हैं माइनस वन डिवाड़ेड़ वाइज जीरो पॉइंट फॉर फिट डिवाड़ेड़ वन पॉइंट शिक्स एट एट नाइन शिक्स तो यह आया बटादी आपका टू पॉइंट नाइन थ्री सैवन यह को आप नहीं छोड़ दिया कि सर हमें तो बासी आ रही है कि इतने घटिया घटिया कुश्चन करा रहे हो आप जबादी है जी चलिए दसफाजार डिवाड़ेड़ वाए-2.9113,730, 3434 3434 मेरा क्यों आ रहा है फारी बाकियों का घडबर कैसे आ रहा है 3432 आ रहा है मेरा 34 अच्छा मेरा भी 3432 यह आ रहा है तो एक मधर दुबारा से करके देख रहे क्या तू पॉइंट वन थ्री सेवन अच्छा सरी आपने एक एक्सा लगा दिया है ठीक है यह इसको हटा लेना सर दिखाई नहीं देरा एक एक्सा लगा दिया चलिए जी मेरा भी यहीं आ रहा है ठीक है यहां तक किसी बच्चे को कोई दिक्कत कोई परिशानी तो वह मुझे बता सकता है अब दिक्कत परिशानी कैसी यह तो हम पहले ही करके बैठे रहे चलो अच्छी बात है चलिए अब मैं बात करने वाला हूं कौन सेप्ट कौन सा नाइन की कि सबनाइन कौन से वाला है तो सबनाइन कौन से वाला है आज सेटिंग क्यों नहीं बैद बन पार चलिए जी कुंसेप्ट नंबर नाइन जिसको आप कहते हो कैल कूलेट ऑफ परजन्ट वैल्यू अब तक आपने एंड के किये अब करा रहा हूं स्टार्टिंग के कुछ नहीं है सिभी एक फॉर्मूला है और एक ही कोशन है इसका फॉर्मूला भी सभी बच्चे लिखेंगे चलिए जी परजन्ट वैल्यू इस इकल टू ए वन प्लस आई और यहां पर एन माइनस वन हो जाएगा और यह माइनस वन तो ऐसे ही है ठीक है और यह भी वन यह वेटा ए आई है आई नीचे भी वन माइनस देस ठीक है और लास्ट में आपने ए और एड कर देना बस कि मुझे ज्यादा इसमें पताना नहीं है यहां तक किसी बच्चे को कोई दिखत और मुल्यों में कोई दिखत लिए नो सर्व करेंगे यह सौल करेंगे लास्ट में एड कर देंगे ठीक है ना सर इस बार आप कैसे सॉल्व कराओगे देखो सबसे पहले क्या होगा एक दो कि फिर यह वाला तीन फिर यह चार फिर यह पांच छे फिर यहां पर इसको कर लो साथ आट नो दस सारा भाग करके बारा ठीक है अपने इसाब से आप कर सकते हो बट मैं तो वह उस बच्चे के लिए बता रहा हूं जिसके पास मैस नहीं थी वह हमेशा रोता रहता है मैस को लेकर कि सर मेरे पास तो मैस थी नहीं मैं कैसे करूंगा तो उसके लिए नमरीं कर दीवें चलिए जी कंप्यूटर सब्सक्राइब करती है आपको दस अजार रुपे एवरी इयर मतलब गिफ्ट दे भगवान ऐसी ममी सबको दे जो हर साल आपके बथड़े पर दस अजार रपे का गिफ्ट पहले से तयार रखती है ठीक है फिर कहता है एवरी इयर स्टार्टिंग फ्रम टुडे क्याता है आ कि हर साल आपको गिफ्ट दे दस अजार रुपे का ठीक है फिर कहता उससे क्या होगा फोर नेक्स्ट फाइफ इयर यू डिपॉजित इसको डिपॉजिट करें तो कितने अमाउंट डिपॉजिट करना पड़ेगा दस परसंट रेट के हिसाब से तो सब सिंपल बोलो ना पर सब्सक्राइब कुछ रही करना बिटा जी फॉर्मूल लगा रहा है हम जी बोलिए लगता है मुझे बच्चों ने तो आंसर भी दे दिया है राधा वैरी गुड पहले ही करके बैठें चलिए जी कोई बात नी ए बन प्लस आई एन माइनस वन माइनस वन ठीक है ध्यान से फ नहीं जी चलिए जी जो जो फीगर दे रखिए उसको पुट करो आपको फर्जंट में निकाल नहीं है यह दे रखा है दस अजार वन प्लस आई कितने हैं जी दस पतिशा दस को पहले में सो से भाग करूंगा वन एन है मेरा पांच माइनस वन और यह आ गया जी अगर देश दस अजार ठीक है जी कहां गए सब बच्चों ने लाइक होने कैमरा बंद कर लिया मत इतना पकाराओं में आपको आज बस बेटा मैं भी फिर क्लास बंद करके चला जाओंगा अपने घर सर आपको अपने अपने घर पर सरबजीत को माइक आफ करने के लिए बोलिए बिटा सरबजीत पतानी किसने बच्चे ने मैसेज किया प्लीज बेटा माइक बंद कर लो अपना ठीक है घर की रमान मस सुनाओ बाकी बच्चों हो चलिए जी सॉल्व कीजिए इसको सबसे पहले तो इसमें चार आ गया चलो मैं इसी सॉल्व कर देता हूं टैन डिवाइड़ वाइब वन वन गुना देखो इसमें मैं डारेट कर रहा हूं फाइफ माइनस वन यह लो मैंग को तो असी आ गई एक तो हो है दस जिवाइड़ वाइड़ प्लस वन गुना एक दो तीन चार चार पर उप गये मैं भी रुख गया 10 अजार वन पॉइंट सिक्स वन फाइफ जीरो पॉइंट वन प्लस फाइव वन सिक्स वन जीरो पॉइंट फाइव ठीक है जी जर और दस अजार बाद में बाद में क्या करें एड़ेगे चलिए जी माइनस किया वन गुना लगाई दस अजार डिवाइड़ बाई जीरो ओहो जीरो पॉइंट वन इक्वल डिवाइड़ वाई वन पॉइंट सिक्स वन जीरो पाइफ इक्वल तो यह बिटा आया आपका 37908 प्लस में दस अजार है अलाकि बच्चों ने पहले यह आंसर दे दिया है मुझे अट इस बार मेरा आंसर गलत कैसे और आपका कैसे सब्सक्राइब कर दिए होगी चलिए दुबारा कर लेते हैं क्या कह रहे हो सबस्क्राइब इस प्लक्ट पॉइंट पॉर इस प्रोवन पॉइंट नियुट से करना पढ़ेगा मेरा सवाल गलत हो गया कल्कूलेशन ने कोई बात नहीं कभी कभी एक कैल्कुलेटर भी घूम जाता है दस वन गुना एक दो तीन चार बाबु चार पर तो यहीं आ रहा है वन पॉइंट सिक्स पूरी आ रहा है अच्छा सर चार क्यों कर रहे हो मुझे तो यहां पर चार तो तीन बार ही करना पड़ेगा ना और यह एक दो तीन हाँ यह बच्चे ने राधा ने सही बताया था राधा की बात मैंने ध्यान से सुनी नहीं चीक है जीरो पॉइंट वन पॉर शिक्स पॉर प्लस में दस जार चीक है एक्चुली क्याना है यहां पर लिखा नहीं था यह वाला इस वेसे घर बढ़ होगी थी चलिए कोई बात नहीं बच्चे हमारे होशियार हैं जिवाइड़ बाय जीरो पॉइंट वन इकवल टिवाइड़ वन पॉइंट पॉर सिक्स पॉर वन त्री कैसी यह आ गया 31,600 बिकति जार चेसो अठानवे प्लस में दस अजार पॉर वन सिक्स नाइन एट अराउंड पॉइंट सिक्स फाइफ ठीक है जी चलिए जी मेरा भी आंसर आ गया यहां तक किसी बच्चे को मुझे नहीं लगता कोई भी डाउट होना चाहिए और है भी नहीं ऑल्मोस्ट बेटा जी एक बार फिर से मैं आपको चार्ट दिखा दूँ आपका जो पंदरा नंबर का चेप्टर चल रहा था ध्यान से देखिए इस चार्ट को यह चार्ट करने से नहीं होता दिवीजन मस्ट है ठीक है यहां तक आपने कवर कर लिए विद स्टड़ी मटीरियल अब मैं बता रहा हूं पर पैचूटी पर पैचूटी बताने से पहले मैं आपके साथ ना कुछ शेर करना चाहूंगा कि एक मिर्ट कॉंसेट नंबर हमारा है टैन कि पर पैचूटी का मतलब स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा बच्चे कैमरा उन कर लेंगी क्योंकि मुझे बात करनी है आप लोग से कि चीक है हाँ यह उनावाद मयंग प्रक्र राधा भावेश अच्छा बाब बताओ आप लोग कितने रुपे मंतली कमाना चाहते हो कि सर इतना आता रहे जीवन में मूम आया है बाकी सब छोड़ो सबसे पहले मेरे सामने या कैमरा है कृतिका कृतिका आप बताओ कि इतना एक लाग ओके वेरी वेरी गुड चलिए जी बाकी बच्चे मयंग अब इस बार मैंग का कैमरा मेरे सामने है बस मैंने एक एक लिखा मैंग आप बताओ कितने रुपे महीना चाहते हो कितना रुपे महीना आना चाहिए मतलब लाइफ में आश मारने की और कुछ करना भी ना पड़े मतलब क्या आपकी जल्दी से बताओ अरे बाइस सही है हम तुम से में सैर कम से कम इतनी तो स्पक्टेशन उने चीज़िए उसके बाद आप बताओ बिटा अभी टेंशन मतले सबसे पूछूँगा चलिए राधा बहुत सिंपल निकले एटी थाउजन बाकी तो सब मूम आया है वह सटिस्फाइड है इसे बाकी प्रकर आप बताएं जितने मिल जाएं उत्ते कम हैं यह तो बात आपने बिल्कुल लाख रुपे की बात कही है कि सब जितने मिल जाएं कि अपर महीने कितना है आठ एट लेक्ट अरे बाइस आठ लाख पर महीना यानी की भाई साथ तुमने तो चलिए कोई बात नहीं अच्छी बात है ड्रीम देखने चीए पर खर उसके बाद विशाखा तर पहले लिख दो भावेश जिम्स सरबजीत जन्नत कि बेटा यह मत स जिन्दिगी में नहीं भूलोगे चीज को चीक है कहीं बोलो सर टाइम पास करो सतीश और आकाश बिटा नया कॉंसेप्ट है पर पैच्छूटी आपके स्टी में दो यह तीन कोशन होंगे अच्छा भावेश वेरी वेरी गुड विशाखा ने तो सर बताई दिया कहा है वि सरब्जी जननत और सतीश बताओ भीया पार्टिसिपीट करो जनन वेरी वेरी घुड पर आपकी इतनी लाइफ के स्पर्टेक्शन है मैं ओवरॉल दो लाख रुपे ज्यादा आ रहा है एक दो तीन चार ज्यादा तर दो लाख आ रहा है ठीकर है मतलब दो लाख मिल जाएं जीवन सुखी हो जाएगा बाकी सब मोम आया है अब देखो मैं जो हूना मैं भी सी तरह के से प्लैनिंग के हैं अब हम लोग पैसा लगाने से तो डरते हैं कि यार कहा लगाएं तो हमारे दिमाग में सबसे पहले ने दो चीज़ें चलती है क्योंकि हमारा दिमाग की तक काम गता है एक तो यह किसा प्रॉपर्टी खरीद लो और इसको रेंट पर चड़ा दो और फिर देख लो कित महीने के कितने हो गए सब 24 लाक और बैंक मुझे देती है छे परसंट इंट्रस्ट मतलब एवडी में कहा रहा हूं मोटा मोटी तो मुझे कितने पैसे जोडने पड़ेंगे कि मुझे बारा लाग उर्पे सालाना आते रहें डिवाड़ेड बाइस परसंट तो सरी यह कितना अगया एक दो तीन है सरी आगया है कि चार करोड़ है चारला कहां से आ जाएगा यह लोगा जिंदिगी में आश मार नहीं है तो चार करोड़ खटा करो और उसको ऐसी जगा सेफ कर दो कि बस बैटा जिंदिगी भर तुमारी है दो लाक रो महीने इनकम आती रही है बिल गे अपनी ही इंकम का बहुत बड़ा हिस्सा किसी चैरेटी में दान दे दिया है और वो चैरेटी उसी पैसे से चलती रहती है मतलब पैसा एक तरफ ब्लॉक हो गया और उसके इंट्रस से सर्कुलेट होती है आप मैंसे कौन-कौन वैश्णूदेवी गया है कि तरह आप तो बड़े धार्मिक किसम के निकले वैश्णूदेवी कोई गया जम्मू कि यह स्कृति का बाकी कोई बच्चा नहीं गया चलिए जो नहीं गये वह जाएं ओके राधा यह साकाश यह देखो वहां पर ना गुल्षन कुमार जी की टी स्रीस कंपनी थी जो अहल कर ना चलता रहता है वह मतलब चलता रहता है चलता रहता है और मैं केते हूं कि अप्ता पर कंदें पता चला कि कुमार जी ने कुछ मोटा माउंट अपना फिक्स कर दिया मता माउंट फिक्स कर दिया उसकी इंकम से मतलब लाइफ भर वह पैसा आता रहे कभी रुके गाई नहीं कि समझे आप से क्या करना चाता हूं अब केज रिवाल जी है शाद में आपको डेली का पता देता हूं डेली में उन्होंने ट्रांस्पोर्ट फ्री कर रखा है रांस्पोर्ट फ्री कर रखा है मतलब लेडिसों के लिए और मैं आपको पता दू डेली के अंदर बिजली भी फ से डीटी सी कराया खर्चा सब चलता रहेगा कुछ सिरदर्दी नहीं लेनी अगर आप चाते हो कि वह यह दो लाख रो महिना आते रहे तो आप एक काम करो चार करोड़ी है एक दो तीन चार पांच छे नहीं सर्फ चालिस लाख है चालिस लाख है बिटाए कैलकुलेशन गलत तो नहीं करती 24 लाख हां चार करोड़ पर आप अप कहीं तो डाका मारो या घर की प्रॉपर्टी वेचे जो मर्जी करो अगर लाइफ में आश मार नहीं है तो भी आपको मिल पाएगा अब बाकी जो एक लाख वाले हैं असकी जार वाले हैं तीन लाख वाले वह भी अपनी यानि केंए山 का मतलब अगर अगर चाते हैं कि लाइफ सर्थ कुर्व करना पड़ेगा अपसरट्थ करना पड़ेगा तो इसका मतलब में कहता हूं जितना भी में सब्सक्राइबTrust जितना माउंट मुझे मंतली चाहिए आप देखो मंतली चाहिए होगा तो आप इस रेट को अब आप इस जी जो जैसे कि आप जो कह रहे हो यह दो लाक महीना चीए इसको पहले मैंने सालाना किया और डिवाइट कर दिया सर हम ऐसे कैलकुलेशन नहीं करना चाहते हैं मत करो मै आपने कहां से लिया सब मैं तो नॉर्मल बैंक का जो एवडी का रेट है वह आज कल देता है जो कि बिल्कुल रिस्क फ्री होता है उसमें रिस्क भी नहीं है जिए पैसा भी निकाल सकते हो चरिए उसके बाद अगर मैं इसको 12 से डिवाइट करता हूं तो मेरा मंतली को गुना कड़ो अगर मंतली रखा है तो 12 से करतो लिए रखा है तो चार से डिवाइट कर्दो हाफ फेरली दे रखा है तो इससे कर दो डिवाइशा मिलता रहेगा मैं लिख देता हूं यहां हमेशा इननती को Nous psychology औरवेगा कि हइसी को 1250000 देलटे सबaurais किसी आप जरूरी ने जी ज्यादा बड़ा सोच होगा आप सोचो कि यह कहते हैं कि सर मेरा तो दालोटी चल जासे बाकिक सब मौ आया है मुझे ज्यादा लालच नहीं चाहिए मुझे तो बस किसा जार पे मइना चाहिए तो आपको डैंक में कितना इंवेस्ट करना पड़ेगा अगर मैं यहां यहां रखता हूं मन्थली चाहिए तो मेरा जीरो पॉइंट परतीशत आ गया तो बीटा ज्यादा नहीं आपको अगर आपको ज्यादा नहीं चालिस लाख रुपे चाहिए होंगे आप चालिस लाख डैंक में डिपॉजिट करके छोड़ दो आपको हर महीने इंकम आती रही बाकी सब मूम आया है यह तो मैंने रिस्क फ्री बता दिया अगर आप चालिस लाख रुपे के दो फ्लोर या पूरी बिल्डिंग भी खरीद लोगे तो भाईया एक बिल्डिंग का तो चार बिल्डिंग का कितना हो गया चालिस तरीके से भी और यहां पर तो जैसे दस अजार से उपर जाएगा ना तो टीडियस के भी पंगे होने लग जाएंगे यह आप जब इंटर में आ जाओगे तो टैक्सेशन में पढ़ोगे एक चार्ट अकाउंटेंट को इतनी न चार जाते हैं ठीकिना तो बात समझ आई कि आपको मैंने आपको क्या कहा पर पैश्यूटी का मतलब इस यह जड़ा यहां नहीं नहीं और देख को दिखाए कुछण तेहले कराऊंगा मैं अपने माटीरियल का यह लो जी यह लो यह आ गया कुशन नमब 13 और एक बात बताऊं यह भी एक ही कोशन मिलेगा आपको आपके स्टडी माटीरियल में चाहद एक दो मिल भी जहें बट यह तो एक ही मिलेगा कहा है आपका स्टड़ी मट्रीजल तो यह रहा चलिए कोई बात नी पहले बच्चेव में यहां पर अपने स्टड़ी असाइमेंट का कोश्चन मत तेरा जीड करता हूं कहता है यह परसन डिजायर टू क्रियेट फंड कहता है एक परसन है वो चाहता है फंड क्रियेट करना द कि में प्राइज देता रहूं बच्चोंने तो शयद अंसर भी दे दिए लो जी लो विना करें आंसर दे दिया बच्चोंने अंसर नमबर डीं कहता हर साल 300 रोबाइज देता कितना चोटा आदमी है हर साल इसको 300 पर चाहिए फ्र लिफवार्मुला बेटा बहुत ही सिंपल सब्सक्राइब कर दो रेट से रेट कितना है दस परतीशत तीन सो डिवाइड़ बाइड बाइज जीरो पॉइंट बन कि इन सो डिवाइड़ बाइज परसेंट लो बेटा आगया हाला की कॉंसेप्ट में कोई दम नहीं था सब्सक्राइब कर दो कुछ दमी नहीं था क्योंकि यह तो आप जर्नल केल्कुलेशन में आपको करवाई थी चलिए बच्चों को जड़ा स्टडी मटीरियल के दर्शन करा दीजिए लगे हाथ स्टडी मटीरियल में कौशन नंबर कौन सा जी कौन सा उससे पहले कोशन है थक् साइफ शायद आपने किया नहीं होगा और मैंने कराय भी नहीं होगा इस पर लगा लें आप यह आपका जो कोशन है परजंट वैल्यू का कोशन है इस पर आप सिक्स लगा दीजिए फिलाल मैं आज की क्लास में कराऊंगा बट पहले वह करा दू जिसका हमें इंतजार था स है लो जी लो मैं चला है दा आपका पर्पैचुटी का सब्सक्र intent है इसको मत देखना डारेक 27 five आपको आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा तो टीवन यह रहाजी यह रहा है वाट्य वन कहता रमेश बार टुटायर रमेश चाहता है रिटायर होना और रिसीव करेगा तीन जजार पर मंत मिलता रहे वी वॉन मैंटके बार देखना सब्सक्रात करें कि उसके बाद मिलता जबाखए घृत सब्सक्राइब करना पड़ेगा चलिए मुझे भी दिखाईए लोजी में आ गया आपके सामने आ गया कोश्चन समझ आया कोश्चन कहता है अब यहां तो तीन जार रुपे की किस्त को एक किस्त बानलो साथ जार रुपे साला ना मिलता रहे तो आप परसंटे से डिवाइड करते हैं यह तो अब बहुत पुरानी बात होगा क्योंकि यह मंतली इंकम है ठीक है करके देखते हैं आठ डिवाइड बारा तो यह आगया आपका 0.666 परसंटेज तो सर आपने फॉर्मूरा दाता ए अपॉन में आई वहो यह अपॉन में आई सर कीजिए कितना माउंट इंवेस्ट करना पड़ेगा आपको इंवेस्ट अम सब्सक्राइब तो यह तो यह तो यह तो यह तो यह तो नहीं था लेकिन एक्जाम में आया हुआ है कि वहों कितना इंवेस्ट करना पड़ेगा तीन अजार डिवाइड़ बाई 0.66666 परतीशत तो यह आगया जी 45,000 कि चार पॉइंट कुछ पैसे आ रहा है तो यह मेरा कर राधा का और मेरा मैच कर रहा बाकी बच्चों का मैच क्यों नहीं कर रहा वही गलत निकाल दिया क्या मैंने नहीं सर गलत नहीं एक मैट मैं भी चेक कर लेता हूं तीन अजार डिवाइड़ बाई 0.66666 परतीशत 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 नहीं किया तबी तो पता परतीशत नहीं काल दो यह हंडेट से डिवाइड कर दो एक इच बात है फिर भी कोई बात नहीं कि कर देते हैं 0.06666 अब निकाल के देखते हैं अच्छा आपने लिखाए उपर से 0.666 और आयां अच्छा यह मैंने आट को डिवाइड किया 12 से क्योंकि मंतली है अगर आप ऐसे नहीं करना चाते तो इसको 12 से गुना कर दो तो यह आजागा आपक आप से चलना है जैसा कि मैं मिशा करते थे वह यह मंतली दे रखा तो 12 से भाग कर दिया तो यह आगया शाद इसी वजह से मारा आंसर में थोड़ा सा डिफरेंस आ रहा है कुछ गडबर तो नहीं है नहीं सर गडबर तो नहीं है तीन हजार एक कैलकुलेटर ने चला नहीं आ रहा क्या जीरो पॉइंट जीरो शीक्स शीक्स सेवन हां बेटा वही आ रहा है यह लगभग आ रहा है मतलब 45 आप 45,000 लिख लो साड़े चार लाग आप लिख लो यहां चार लाग 49,007 यह उसके वज़े से आ रहा है कि हम पॉइंट में क्यों नहीं लिख रहे कि 44,997 कुछ आ रहा है तो आ राउंड आ रहा है आप यहीं मान के चलो कि वह यहीं आ रहा है अस्टीमिटेड ठीक है में परपस्टों सर्कॉंसेप्ट समझाना था वो शाहर आपने सब्सक्राइब कि इसका नियासर जो आपने लिखाया है ना डिवाइड करते ही आया है अच्छा चालो कोई बात नहीं मैं दुबारा से कोई बात नी मैं आपको यहां ली देता हूं फिर से खिच्डी नहीं पकानी है यह हमारा दे रखा है 3000 कोई बात नी इसको मैंने पहले तो 12 से भाग करो जी आठ डिवाइड वारा ठीक है और मैं लगे आज को सौसे भी डिवाइड कर रहा हूं यह लो यह भी मैंने सौसे भी डिवाइड कर देया तो मेरा यह आ गया देखो यह आ रहा है जीरो प्याइंट जीरो पॉंट सीक् सीखक्स जीरो और जीरो पॉंट सीक्स कितसी बार पियले लिए बस फॉर्मूला ले अगानी वह ऊंक होगी आंसर मने शली यह प्रकर कर देख लेते हैं 00666 beber लगवग वही आ रहा है कि इनका बैबु कोई बात नहीं थोड़ा सा गड़बर होगा चवाली से नोसो जिन्यानवे सब्सक्राइब यह आ रहा है ठीक है चार लाग कोटी नहीं यह कोई दिक्कत नहीं है उसमें इतना प्रशान उन्हें समझ आया आपको या नहीं पहले यह मुझे बताएं कि आगे सब्सक्राइब कोश्चन नंबर 42 इसमें थोड़ा सा मुझे और भी बताना है चलिए मैं कि आकाश इस इतना बिटा कोशन से लड़ाई नहीं करते आपने तो अपना सब थोड़ी तरत करोगे चलिए जी कोश्चन नंबर 42 इसन नीचे निगल गाए कि लो जी लो कहता अज्यूमिंग रेट कितना है कि कहता है अज्यूमिंग रेट सेवन परतीशत रेट अच्छा यह कॉंसेप्टी दूसरा है चलिए कोई परसेंट के शाब से पचास रुपे मिलते रहें हमेशा साथ परसंट के शाब से और कहता जो भी मिलेगा ना उसमें आपकी ग्रोथ होगी कितनी पांच परसंट लोजी पहले मुझे दिखाओ लोजी पहले में आगया आपके सामने देखो मेरी मम्मा डीडिये में थी और वो रिटार हुई थी उनकी जो पैंशन है चब्वीस अजार कुछ है और वो रिटार कब हुएंदी पता है अब यह 2021 चला 2020 में हुए थे तो प्रतिशत की कुछ कंडिशन होगी जो भी रिटायर्मेंट आप यहां पर चाहिए 50 उर्पे पहले तो यह प्रतिशत के अब यहां पर जो है कि हर साल ना आपको बढ़के मिलेंगे कितना यह जो आप मिलेगा पांट प्रतिशत की ग्रोथ बढ़के मिलेगी क्या मिलेगी ग्रोथ आपको बढ़के मिलेगी बोलो इतनी बात समझाती है क्या जैसे कि छोड़ो में छोड़ो कलकी बाते हैं मेरी मम्मी रिटायर्मी थी 2020 में और उनकी जो जब पैंचन थी 2020 में 26 25 यार्पे मंतली थी आप हमारा हो गया 2021 है अब 21 में वो 30,000 रुपे हो ग होगा कुछ जो भी है कि हो सकता है 2022 में सालाना कुछ और अमाउंट बढ़ जाए तो मैं आपको रियल प्रैक्टीकल बता रहा हूं तो यानि की कहने का मतलब है जो भी उनका परसंटेज होगा मतलब मेरी मम्मी ने ऑफिस के टाइम जब वो जौब पर थे डीडिये के अंद कुछ उनको बोला कि इतना ही परसंटेज मिल सकता है इससे ज्यादा नहीं यह आपको मिलेगा जो आप पूरी तरह से रिटायर हो जाओगे मतली की मन्त की फॉर्म में मिलेगा अब वह मिलतो हो रहा है पहले मिला था सालाना पच्चीस हजार फिर 2021 आया तो मिलने लगा तीस है उसमें हमारी सेविंग हो जाएगी कितनी पांच पर्षंट तो यह जो पांच परशंट दे रखाना ग्रोविंग इसको आप बोलोगे सेविंग क्योंकि क्योंकि रॉविंग रेट का मतलब हर सार बढ़ता जाएक जैसे यह ना पत्चीस थिस घार फिर आगे 35.30 होगा इसको कहते है ग्रोइंग रेट कि तो हमारा नेट कितना बना क्योंकि इतना परसंटेश तो यहां से मिल जाईगा नेट हमारा बना फचास तो किता हैगा 25 बोलो जी बोलो कोई दिक्कत कोई परेशानी हो तो पूछो यह जो है पांच परशंड यह ग्रोविंग रेट जो मैंने एक्जामपल दिया है जरूरी नहीं है कि आपको हर महीने जो आपको मैंने एक्जामपल दिया था ना पर पैस्चुटी का दो लाख रुप महीने चाहिए चाहिए जादा जैसे ताइम बीटता जाएगा आपको जादा भी मिल सकता है कि यहां तक कोई परेशानी कोई दिक्कत तो मिरको बताईए एक बार फिर समझा दीजिए विशाका ओक के दुबारा समझो बेटा कोई दिक्कत नहीं है कि देखो आपने ना कुछ पैसा इंवेस्ट कर रखा होगा तब आपको 50-50 रुपर मिलेगा पहले तो यह बात कंफर्म कर लो और जो पैसा आपने इंवेस्ट कर रखाना उस पर ग्रोविंग रेट है पांस प्रतीशत कि यह हो सकता है आपको 50 नहीं मिलेगा ज्यादा मिलेगा मतलब 5 परतीशत का ग्रोविंग रेट है मतलब ृट यह आप कहते हो ग्रोथ रेट ठीक है जी तो 50 रुपर मिलने के लिए 5% तो आपका ग्रोव रेट है मतलब जो भी मिलेगा 7% के इसाप चे उसमें 5% हैड हो जा तो करता है सर्फ फॉर्मूला बता दिया और इसमें ज्यादा इतना सिर्दव लेने की भी जरूत नहीं आए यह क्या दो ही कोशन है इसमें एक इतना है 50 रेट कितना था साथ प्रतीशत क्योंकि यहां पर भाग कर रहा हूं कुछ कर रहा हूं ना मतली से और प्रतीशत तो सरय बन गया आपका फॉर्मूला और यह आया आया आपका दो प्रतीशत तो पचास डिवाड़ेट बाए टू इन्टु परसंटेज हो तो आपको 50 रुपे मिलते रहेंगे आप कोई बच्चा कहेगी जी मुझे चॉकलेट खानी है वो भी हर साल 50 रुपे की तो बैटा बच्चे के लिए 25 रुपे आपना मतला बैंक में रखकर छोड़ी दो छोड़ी दो विशाखा येस बाकी बच्चों को कोई डाउट कि डाउट हो तो पूछो बाकी बच्चों को के सरब जीत राधा येस मयंक येस कृतिका येस विशाखा ये ओक्के एवरीवरी ओक्के अब बच्चों और रही आता यह वाला भी बता है यह है मारा अमाउंट और या इन्वेस्ट अमाउंट कि कितना पैसा इन्वेस्ट करूं के मुझे 50 उर्पे सालाना मिलते रहें चिंदी चोर कहीं का 50 उर्पे भी मांगा भी तो क्या मांगा बस 50 उर्पे पैसे चिंदी चोर लग रहा है बटा मुझे तो यह ठीक है यहां तक कोई दिक्कत है परेशानी है मैं तो पहली किया रहा हूं बटा फॉर्मूले का खेल है सारा इस फॉर्मूले का खेल है आप कोई भी टीचर हर एक तीचर अपने है वाला उसके बाद इस कुछन दिख रहे हैं न सारे हो जाएंगे वह करने के बाद सारे फॉर्मूले एक बार लाइन से मैं लिखवा दूँगा पूरे दस से ग्यारा फॉर्मूले बनेंगे और दस से बारा ही वराइटी हैं और यहां से कम से कम पंदरा नंबर का आता तो आप रिस्क भी नहीं ले सकते चालिस में से पंदरा बहुत बड़ा वेटेज रखता है अपने आप में ठीक है और कुछ ऐसा भी नहीं कि मैंने कोई रटाई हो या कुछ बढ़िया प्रैक्टिस ना कराई हो दबा के हमने प्रैक्टिस की है चले जी अब एक बार कुश्चन नमर्ट 85 पर आजाओ शाद कुश्चन नमर्ट 35 कौन सा पैटरन है मैं नहीं बताऊंगा कि मुझे देखना यह है कि कौन सा बच्चा मुझे बताता है कि इस्टडी में लगा कोश्चन मर्ट 35 क्याता हाओ मच अमाउंट इस रिक्वाइड कहता है कितना अमाउंट रिक्वाइड करें इन्वेस्ट करें हर साल की अक्यूमिलेट हो जाएं कितने तीन लाख एरदा एंड आप दा एंड आप दा तेंधियर इंटर्स के रहा है इस पांड़ीट 10 परसेंट कौन सा बच्चा बताएगा यह कौन सा बच्चा बताएगा अगरा इस अब खाया पिया बराबर कर दिया एक मेंड़ी स्क्रीन पर आता हूं में सब बेटा खाया पिया बराबर कर दिया क्या कम से कम 10 कुमारी कृति क्लास है आज 22 वा लेक्चर है सब खाया पियर वावा कृति का वेरी वेरी गुड विशाखा बिटा ध्यान से पर्जेंट वैल्यू अगर यह गलती आज आपने यहां किये तो डेफिनेटली यह गलती हो भी जलती नहीं करनी है ठीक आपको यही देखो यही तो बात है श्याद आपने देखा नहीं यह कुछ भी नहीं हुआ अब प्रैक्टिस करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है फॉर्मूले प्रलस में प्रैक्टिस तभी तो मैंने लिखा था ती बन टीडू चलो कहता हाओ मच अमाउंट रिक्वाइड कितना हर साल कितना अमाउंट अपना डिपॉजिट करें कि उसको मिले कितना अच्छा स कौन सा बच्चा बताएगा चलो मैं पूरा फॉर्मूले लिखता हूं कौन सा बताएगा सब्सक्राइब कैसे बता है हम अपनमें आई पक्ता और भी कुछ है क्या आई के साथ लिए नुए नुद्ट वेल्यू में आएगा और प्रेजंट वेल्यू में आएगा तो यह आपकी फ्यूचर वेल्यू है मतलब फ्यूचर में चाहिए तो आज कितना इन्वेस्ट करें सब्सक्राइब कर दो प्लस में आई आई है तैन प्रतिश्य दिवाइड़ बाइस सौ में सर यही तो चैलेंज है माइनस टैन दस साल है इसलिए मैं दस साल है और 0.1 नौ माइनस में वन डिवाड़ेड़ बाइस जीरो पॉइंट वन तो यह आगया आपका पंदरा तरानवे तो थ्री के बाद क्या है सैवन सैवन फॉर ठीक है और यह है इसके साथ में तीन लाख पंदरा पॉइंट सर दिख नहीं रहा यह लो तरानवे सैवन इस इकल टू यह लो बच्चों ने आंसर भी दे दिया है तीन लाग डिवाइड़ वाइंट पंदरा पॉइंट नाइन थ्री सैवन फॉर तो यह आ गया थारह आजार आट्सो तेइस बच्चों ने पहले यह आंसर दे दिया है चौशट पैसे ठीक है इस बाकी बच्चे भी बताएं एक बार पर पैस्चुटी का कोश्चन कभी नहीं भूलोगे इस बात की पूरी गैरंटी अगर भूले तो याद करना आप लाइफ से क्या चाते हो आप लाइफ से चाते हो दो लाख रोए महीना सर्किसे रेट से बैंग तो एवडी पर 6 पर हाँ यहीँ के 2,004.000 रुपए ही रिजिट हो गए 2.0002.000 की मतलब चलता रहे गाख 1ाचा यह ön-शा बता हो बहुत सारे लोग लंगर खारे होते हैं और पता नहीं मेरे दिमाग में अजीब सी कैलकुलेशन घूमने लगती है उसको बोलते कॉस्ट आपका एक पेपर होगा इंटर में जब आप क्वालिफाई कर जाएंगे पाउंडेशन तब इंटर में आएंगे तो वहाँ पर आपकी फिलोस्पिस तरह की हो जाएगी या लंगर का पैसा कहां से आ रहा है कि गुर्द्वारों ने कितना माउट इंवेस्ट करके रखा रहा है कि लंगर चलता रहे कुछ पैसा तो ब्लॉक करता रखा होगा ना बहुत चंदा आता है शिर्डी के साहीं बाबा मंदिर कौन गया ह चलता रहता है हम सोचते हैं सब लंगर की बाते करें हम सोचते हैं कि पता नहीं इतुरा पैसा कौन इंवेस्ट कर रहा है वह पैसा कहां से आता है सबसे पहले तो पॉब्लिक चंदा देती है और चंदा देती है उसका एक अमौंट जिसको आपने पढ़ाना परपेच्टि उसको ब्लॉग करके रख दिया जाता है कि आपने क्लास में पढ़ा होगा एंपी ओ फंड जिसको आप कहते हो नौट प्रॉफिल और फंड जो होता है आप फंड ब्लॉग कर देता है उसको आप ब्लॉग कर देता वहीं से प्रपेच्चुटी चलती रहती है चलती है लगता ह तो पता नहीं कब से चल रहा है बंदी नहीं हो रहा हो बिटा कभी होगा भी नहीं बंद कि तो कुछ ऐसा कर जाओ अपने लिए अपने बच्चों के लिए अपने पैरेंस के लिए कुछ ऐसा कर दो इस परपेच्चुटी का समझ कि सहाब उनको 50,000-60,000 जो बी जिसकी जैस पाने खाने की कि वाते कर रहे हैं नहीं ऐसी बात नहीं है खाने पी बात नहीं कर रहा है मैं एक्जामपल दे रहा हूं आपको चीक है चलिए और बताएं बाकिसां बढ़ीया चल रहा है आपकी लाइफ में भाई फाउंडेशन से बहार भी तो जिंदगी है बस सर एक ही कोश्चन पूछ लेते हैं घरवाले उससे बड़ा दुख होता हुए कि बेटा पढ़ाई कैसी चल रही है बस ऐसा अच्छा संडे का वैट वैरी वैरी गूड कृतिका मैं तो कहता हूं संडे को कोई क्लास नहीं कोई किताब नहीं राथी सर को मत बोल देना की नागिंदर सर ऐसे बोल रहे थे और अपने फुलूने एश्मारने का संडे को ताकि पूरा तैयार हो जाओ अपना पूरा हफ्ता छे दिन इतनी मेहनत से काम करो कि संडे का वेट करें अब देखो मैं भी संडे का वेट कर रहा आप क्या काम करते हो बहुत सारे नोट्स भी बनाने होते हैं बहुत सारी चीजें भी करनी होती है यह जो आप मेरे बुक्त दो देख रहे हो साइमेंट सर इस बार संडे को मोस्ट वैलकम मोस्ट वैलकम है बिल्कुल ऐसी कोई दिक्कत नहीं है हालाकि पार्टी मैं दूंग बैटार को मिलेगी आपके पैरेंट्स को मिलेगी जब आप ग्रोथ करोगे और एक चीज और अपना रिजल कभी रिष्तेदारों को मत बताना रिष्टेदारों को या पडोसी को वह तो बेटा वेट करते हैं कि कभ मैं इनकी तांग पकड़के खिचू कभी मत बताना बद जब भी रिष्टेदार पूछो है कि क्या चल रहा है बटा पड़ाही में तो बोल देना यह तो नलायक है हम तो नलायक है हमें तो साथ कुछ नहीं आता उससे क्या होगा कि वह जो दो चार ताने देने देने वाले भी उंगे तो वहीं के वहीं रुख जाएंगे ठीक है और सब्सक्राइब कों उनको पता नहीं कौन बटा देता है कि फांडेशन रिजल्ट आ गया फटाफट से पूछें पूछो ना क्या हुआ तेरा क्या हुआ उस बगतार पास हो जाएं तो तो चलो ठीक है थीक है अगर मालों घल्ती से कोई उचनीच हो जाए बस बेटा बहीं पर तो मतलब दिल में भी ऐसी ऐसी गालियां आती है कि बस बोल भी नहीं सकते तो इसलिए रिष्टेदारों को तो दूरी रोग हमेशा बोलो जो वो सुनना चाहते हैं यह दुनिया क्या सुनना चाहती है आपकी बुराई तो उसको बोलो ठीक है यार मैं परेशान हूं बहु के एक्सपीरेंस कर रहा हूं यार इसका क्या मतलब हुआ चाहे बच्चों का रिजल्ट के साथ है आज भी जी सघ्राठी तर्चर तेका भी अच्छा राठी सर्थ का तो वहीं आ रहा है चलिए कोई बात नहीं चाहें इनके बच्चों बिल्कुल कृतिका सही कह रहे हो आपको किसी को कोई बतानी जरूत नहीं है तो यहां मैं दस गंटे परता हूं बारा गंटे पर जैसे आप बोल दोगे ना कि जी बारा गंटे परता हूं उसी दिन बेटा नजर लग जाएगी सरा ऐसा भी होता है पक्का करके देख लेना वह उसके अगले दिन आप कोई साथ च्छे गंटा पढ़ोगे क्योंकि आपने अपना राज खोल दिया बारा गंटे का चीक है कि सबका मोटो यहीं है महनत मुझे पता है आप सब लोग अच्छे नमरों से पास होंगे सब लोग अच्छा परफॉर्म करेंगों फरक इतना है कोई दो महीने पीछे बस इतना सा सब्सक्राइब होता है और जिनको अपनी महनत पर भरोसा होता ना सर इसलिए मैं पढ़ता ही नहीं हूं नालाय कैसी बाते मत करो चीक है मतलब बताके मत पढ़ो कि यह मारी लाइफ में क्या चल रहा है आपके मूह में पढ़ोशी की नजरों में नहीं यह बात फैक्ट है ठीक है इसलिए मैं आपको कहता हूं खूब मेहनत करो अफ्ते भरता खूब क्लास देखो खूब बैक अप देखो खूब प्रैक्टिस करो कोई दोस्त बोलता है कि चल समूशा खा करते हैं भाई मेरा कुछ भाना मारता पेट खड़ा वह दिक्कत चल रही है वह अगली बार भी नहीं तो इदर से चूब लियां करते रहते हैं ठीक है और रिष्टेदारों का तो आप मेरे से बैतरी जानते हैं ठीक है ना उनके बारे मैं क्या बोलू बस यह अपना महनत करते जाओ महनत करोगे तो डैफिनेटली आपको खुद भी मजा आएगा कभी आपको मजा है कि मलाने में है मतलब सटिस्वैक्शन कभी ऐसी पीलिंग आई हो निए आप मेहनत मत करो एक बार तो चोड़ दो उसको तो ठीक है आपने छोड दिया तो आपको मजा भी निया लेकिन जो बच्चा करार मिलेगी कैसे नहीं कभी कभी ऐसा भी हो जाता है कि घंटा एक कोशन में लग जाता है अरे निकलता क्यों नहीं है तो वही तो सक्सके रेट होते हैं और क्या होते हैं इसका मतलब आप डेडिक मैं जो भी करूंगा मैं के बाद करूंगा बस उससे पहले कुछ भी नहीं शादी पाटी कहीं नहीं जाना संडे को है तो आ जाओंगा एक घंटे के लिए वह भी देखना पड़ेगा भाई टाइम नहीं है मेरे पास अपने लिए सैल्फिश बनो दोस्त कहा चलियार मार्कि अब से चालू है बाबू यह तो सरी बताएंगे आपको मजा नहीं आ रहा कि आ बताओ मेरे को तो इतना मजा आ रहा है ऑल्लाइन सबसे बढ़िया तो इसमें टाइम का कितना सेविंग होता है मेरे टाइम में मुझसे क्या गलती हुई थी मैं लक्ष्मी नेकर में चक्र पढ़ रहे हैं तो वहां पार 10-15 बच्चे अरे सर मेरा आंसर मेरा आंसर में उतारता ही रहा जाता तो और वहां पर आंसर भी आया ता अब सोचो ऐसे में क्या पढ़ाई करूंगा टीचर से पूछो तो टीचर पे मतलब 15-20 बच्चे वह खोड़ता था सब घेर के खड़े अब श्रक्राइब करना ज्यादा मजा मतलब मेरे को आया नहीं सच बताऊं तो मैं अपना प्रिपेंशन कर रहा हूं तो मैंने भी ऑनलाइन अपना क्लास अपने श्यूडूल के अब कोई बीची नहीं समझा रही तो रिपीट करके देख लो कुछ भी करके देख लो बैक अब की फैसलिटी आपके पास है बाकी तो सब यह मोम आया है धक्के खाना यह करना क्योंकि आपकी बॉड में क्या करता था ठक जाता था फिर उसमें नीद भी भूग भी लग रही है फिर क्लास की भी आदते इतनी होती नहीं थी एक गंटे से जादा स्वेल्थ के बाद समझ में आता था यही सिलसला चलता रहता था पूर चैसे से नो महिने तक जी जी बाता मयंग में फाइनल में वह फॉसली को सास भी कभी भूटी तो बहुत बुरा हाल था मारे टाइम में सी पीटी ऊता था बहुत बुरा हाल था मेरा तो तो वही चीज है कि सर कौन सा सेकंड गुरूप है बेटा बस लास्ट चार्टड बन जाऊंगा अब अगले साल लॉयर बन जाऊंगा रिख्या एड़ोकेट बाकि किसी बच्चे को कोई डाउट कोई परेशानी कोई दिक्कत सेम साथ भी ऐसे ही है जन्नत बिल्कुल बेटा सब के साथ होता जल्दी बनो अरे बेटा दावत की क्या बाते करते हो मैं आपको बिल्कुल पार्टी दूंगा बढ़ियां वाली ऐसी क्या बात है पर बाबु डेडिकेशन बहुत मेटर करता है टॉपिक चेंज हो जाता है यहाद आप लूट बार कोचिंग ऐसी ढूंडओ कोचिंग ऐसी ढूंडओ जो मतलब अराम से मतलब दो चार धी में टीचर करना पता लग जाता अध्या नहीं आए परपस बढ़्यासे कराऊं अ सब कुछ करा आउगा अभी कॉर्स लेबस खतं कराने को सब कराऊंगा कहीं कोई छोड़ने दूँगा ठीक है मेरा काम ही टीचिंग से ही इमानदारी नहीं करूंगा तो फिर मेरा पढ़ाने का फाइदा क्या और ऐसा नहीं मेरे पास्चिर के रिजल्ट बहुत अच्छे आए हैं ठीक है तो मैं यह मान के चलता हूं कि क्योंकि कि आपको पता चल जाएगा कि यह आगे सीय में कितनी मेहनत है कुछ बंदे तो मतलब जबाबी दे आती हैं मत के बस सर खतम करो सर आप बहुत अच्छे ऑप थैंक्यू अकाश थैंक्यू बटा ठीक है बट बाते से मेरा ऐसा मानने कि जब आप रिजल्ट लेके आओगे तब म करने के बाद अगर आप प्रैक्सिस नहीं करोगे तो यहीं पर आपको मुश्किल लगेगा क्योंकि अभी तक जो आप पढ़ा रहे हो वह काफी इजी लग रहा है तो बहुत बढ़िया चीज है मेरे लिए ठीक है इस्टडी में करा रहा हूं जो भी पर आता आपका स्टड इसकी में लुका परारी में दो अगर वह को इज़ी लग रहा है तो बैटा समझ लेना आपके चंसेदेस आपकी तयारी अच्छी चल रही है अगर ये सब आपको इज़ी लग रहा है तो वरिना बच्चों के सी में आप पाउं पूल जाते हैं मैं आपको र्यालिटी बता तो यहां पर आपको समझाना है ना कि जल्द दी स्लेवस खतम करना होता तो बैटा ज्यादा नहीं है कम दाई तीन महीने का स्लेवस होता है एक दिन में कम जब स्लेवस खतम करा दिया आप पास हो गए आपका रिजल्ट आएगा तभी तो बात बनेगी न हम अगर बच्चों को पढ़ा रहे हैं तो पास कराने की ताकत होनी चाहिए टीचर में बस टीचर क्या मांगता बच्चों से कि वेटा बस प्रैक्टिस थोड़ी प्रैक्टिस तो मैं अग्याओं रहे तो लोका पर वहिला तो तो किया करो लग लिदी किया करो बाकी बच्चों से भी कुछ सुनना चाहता हूं भाई ए द्रेस बोलेंगे पढ़ाई तो हम रोजी करते हैं लो जी लो जन्नत भी गायव अधा मयंक बाकी किसी बच्चे का कोई भी प्रॉब्लम डाउट जो चैप्टर घबरा रहा हो टेंशन हो रही हो कि किसी कोई और बच्चा कि किसी भी सब्जेक्शन लेटेड जरूरी नहीं को मैस से हो जो को स्ट कि मतलब डिकत है विषाका आप क्या कहना चाहते हो कोशन उजी हो रहे हैं आप पूछ रहे हो बता रहे हो नो सार नहीं है ऊके चलिए मतलब आप यह कहना है दिकत नहीं है बाबू मैं दिकत आने भी निढूँंगा किसी चैप्टर में बिल्कुल भी किसी भी चैप्टर में दिक्कत नहीं आएगी दिक्कत आएगी एक दो मीने के बाद जब चीजे थोड़ी सी दुंदुली ओने शुरू हो जाएंगी तो उसको दुंदला होने ही नहीं देना है आपने संडे मंडे लिख देना है दस कॉंसेप्ट है एक दिन में में दूब जाना अकॉंस में रूप जाना लॉकर डूब जाना तो देखो आप मज़ा अपने आप याने लगेगा एक टाइम तो ऐसा रहा जब पढ़ो गे नहीं आपका दिन नहीं भी जाना युद्टा चलो बच्चे कह रहें कि सार्वावस्ट बहुत पका लिए चलो मै कि यहां तक सर डेली रूटीन कैसा होना चाहिए मयंक बाबु में तो देखो रूटीन तो यहीं होना चाहिए कि सुबह आप कहते हो मैं सर चार पजे-पांच में उठता हूं अच्छी बात है अगर आपको दिन में कोई परेशानी नहीं होती है नींद से क्योंकि मैं नहीं न घंटा परता हूं सर तो यह नहीं राथी रख हमें मैं सिव और घंटा परपड़ताउं और और आध्य गंते का ब्रेक लेता हूं फिर डेड़ गंटा परता हूं फिर आध्यां गंटे परता हूं अब यह तो मेरा रूटीन है वे लेकिन Need में लड़ना नहीं है क्योंकि बीआ आपको आदत नहीं है आद गंटे को कनवेट करो 25 मिनट को चालिस एक रटो और आपकी बन जाएगी और कोई बच्चा कुछ पूछना चाहे अब जैसे कि आप क्यों सकता है आपकी हैबिट दो डाई गंटा पड़ने क्यों एक बार में तो मेरी तो यह डेड़ गंटा की है तो मैं अपनी कैपेसिटी हर किसी को पता होता है और प्रैक्टिस दबा के प्रैक्टिस करोगे तब ही में बात बनेगी यह तो पहला सूल है की फ्रैक्टिस तो मस्ट है बाकिक कोई बच्चा कि कुछ बात बताना चाह neo करना चाहे कुछ प्रावल्म करना चाहे इस्टडी से औलेटिड कोई बच्चार स्टडी से रेलेटिड कोई बात शेयर करना चाहे जो दिक्कत कर रही हो कोई बैटा जब दिक्कत होगी तो सलूशन भी तबी होगा ठीक है बिल्कुल अराम-अराम से करते जाओ मई का हमारा बैच है अगर मैं कोई बुक लेता हूं तो यह सोचता हूं कि इसमें मैं क्या कर बाबु आपका यह नहीं है कि मैस से ही अगर आप पास होते तो बाकी सब्जक्ट यह क्यों रखता वह चाहता है सारे सब्जक्ट में आप आप से थोड़ी-थोड़ी नॉलिज ले और यह इंट्रस्ट क्रियेट होगा दीरे दीरे एक्चुली क्या होता ना आप लेक्च्चर के तले अपने आपको दबा लेते हो एक के बाद एक के बाद एक लेक्च्चर तो चल रहा अपनी स्पीड से बद आप उसका इंपूट देते हैं और कभी मना धोड़न करते हैं सर डैक डेने के लिए अ कम देखो और अपनी प्रैक्टिस पर ज्यादा घ्यान दो क्योंकि एगसाम में आपको Speak 끝 काम की लिए ऊप को बीडिय आप पता चलेगा सब्सक्राइब को इसका मतलब यह कि मैस आपको समझ आ रहा है इसलिए आपको मैस अच्छा लग रहा है अगर मैस अगर सरद्रत करता नो आप नेंट्रस्ट क्रियेट करो दीरे थी ठीक आपको मैस सबसे पहले तो सरकी क्लास के अकॉर्डिंग और अपने आपको चेक करो कि मैं कितने गंटे बाद उब जाता हूं माइंड की एक लिमिट होती है जैसे मैंने बताया मैं देड़ गंटा तक ही बैठ सकता हूं उसके बाद भीया आदे गंटे का रच चाहिए ही चाहिए ठीक है देड़ गंटा हो अलाकि आप दो गंटे भी पर सकते हो कोई बच्छा दो गंटे में ना उपता हो पूबने का मतल कर लेगा देड़ गंटा बुरी तरह से अपने आपको प्रस्टेट कर रहा है तो अच्छा तो बंदी कर दो किताब बंद करने के बाद थोड़ा इधर उदर फ्रेश होके फिर माइंड से लक्स होके बैठो मैं नींद का बड़ा कच्छा हूं या नींद से मेरे को बड़ी अभी सारे काम होते हैं तो बिठाना पड़ेगा अभी तो आप उसमत करो मई तक अपने आपको बंद कर लो चीजों को समझना स्टार्ट करो कि यह किया था यह किया था कर हो सकता है आपको ऐसा भी हो कि आप अकाउंट में पीछे चल रहे हो मैस में ठीक चल रहे हो कोई दि और कोई डाउट किसी बच्चे का जन्नत राधा जिम्स सरबजीत विशाखा आज वैसे जर्नल बाते कर रहा हूं कि बढ़ी बच्चों की तयारी चल कैसी लिए पूस्तों लेंग रहा कि चलिए सरब जीत कहते हैं यह कोई दिक्कत नहीं है जीम्स और राधा विशाखा ओके यह चलो बेटा जर्नल बाते भी बहुत हो गई बाकी कोई डाउट लगे किसी भी सब्जेक्ट में सोरी किसी भी सब्जेक्ट में मतलब प्रॉब्लम से रिलेटिट के सार यह प्रॉब्लम नहीं बताओं कि उसका सलूशन कैसे देखोगे जब प्रॉब्लम होगी तो सलूशन भी तो तभी होगा ना कि यह हो सकता है अगर आप नहीं कर रहे हो मैस का का तो आप समझ लेंगे होमवक्त तो पैटा समझे खूंद हो मस्ट है हुँमवक्त तो तुम्हें दुनिया इदर की उदर हो जाबेशक क्लास कम कर दो संडे के दिन भी फज्जा आते हैं बच्छे क्लासे चल रही होती है मैसे जा रहे होते हैं तो संडे को अपने मेरा मानना है कि संडे को यार फी और एक बार माइंड को चुप करा दोगा तुब बैट और चुप बैट फिर वही करेगा जो आपका होगे तो कि माइंड को तो सिर्फ मजा चाहिए पढ़ाई में मजा थोड़े ना पढ़ाई में तो सिर्दर्द है और मजा आएगा मूवी देख लेते हैं चल बाहर के तो पूरा फोकस लगाएगा अब अपनी चेक करना कि आपकी गंटे की या दो गंटे की ए तीन गंटे की चार गंटे की समझे ना बात को कि यह सारी चीजें चलिए बावु मैं क्लास करता हूं आज जर्नल बाते कुछ ज्यादा ही हो गई ठीक है चलो बेटा ऑल दा बेस्ट चेक केर गुडबाई बावाई बाकि कोई भी डाउट लगे तो आप मूच ले ना बिना इसकी चार्ट के ठीक हो सकता है आप में इंप्रूव हो जाए कुछ प्रॉब्लम होती है उसको इंप्रूव करना ही हमारा क्ला स्टाप होता है जैसे आप करो डेली रूटीन के बारे में तो यह बिटा अपने हिसाब से आप कर सकते हो क्योंकि हर एक बंदा अपने आप में डिफ्रेंट कोशन पर है ठी इस दिन में शाइट क्लास भी रखता रखता भी हुता हूं तो शाइट प्रैसर में रखनी पड़ जाती है आप चलिए बाबू बाइस टेक केर दिन बाबाए भाए बाए जाए जाए जाए